एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं DOCTRINE OF SIGNATURE। तो स्टार्ट करते हैं। The word signature is said to be a doublet which means has been derived from the two word sign and nature. इसका ये मतलब होता है कि जो वर्ड आता है ना सिग्नेचर, ये दो वर्ड से डिराइव्ड होता है, एक तो साइन और एक होता है नेचर, जिसका मतलब होता है science of nature. So doctrine क्या होता है? एक belief is accepted by authoritative by a particular group और स्कूल ऑफ थॉट। मतलब डॉक्ट्राइन क्या होता है? एक ऐसा कोई बिलीफ होता है, एक ऐसी मान्यता होती है जो कि कोई भी एक पर्टिकुलर ग्रुप या सोसाइटी होती है ना, वो उसे एक्सेप्ट करती है, ठीक है। कोई मान्यता जो कि एक प्रकार के लोगों के द्वारा एक्सेप्ट करी जाती है। मतलब सिंपल वर्ड्स में क्या होता है, DOCTRINE OF SIGNATURE एक बिलीफ होता है, एक ऐसी मान्यता होती है साइंस ऑफ नेचर में, nature of, uh, science of nature. In simple terms हम डॉक्ट्राइन ऑफ नेचर में ये मानते हैं कि जैसे कि नेचर है, ठीक है, उसमें जो सिमिलर काइंड की चीज़ें होती हैं ना, वो सिमिलर काइंड की, अ, चीज़ों को क्योर करती हैं। जैसे, जैसे कि कोई पेशेंट है, ठीक है, उसमें एक्स वाई जेड सिम्टम आ रहे हैं, ठीक है, जैसे कि हमने मान लिया कोई पेशेंट है जो बहुत ज़्यादा, अ, बहुत ज़्यादा जेलस नेचर का है, ठीक है, और उसमें की बॉडी में इन्फ्लेमेशन हो रही है, तो हम ऐसी ही उसे दवाई देते हैं जो यही, जो यही सिम्टम प्रोड्यूस करेंगी इंसान को जब हम इंसान को ये दवाई देंगे तो, ठीक है। हम आगे उसे डीप में पढ़ेंगे, अभी पढ़ते हैं।
कल दो बैग जो है बिलारी पे मक्का के जो है छुड़ा जाओ।
DOCTRINE OF SIGNATURE जो है वो एक ओल्ड कॉन्सेप्ट है जो कि बहुत सारी यूरोपियन सिविलाइजेशन में फाउंड होता था और बाद में इसे वेरियस स्कूल्स ऑफ मेडिसिन मतलब एलोपैथी ने भी इसको बाद में एक्सेप्ट करा था।
हाँ राइट। हाँ बिलारी बाईपास से पहले बिलारी पहुँचे, बिलारी से बाईपास के ऊपर
पैरासेल्सस जो थे वो पैरासेल्स, पैरासेल्सस जो थे वो फर्स्ट थे जिन्होंने DOCTRINE OF SIGNATURE को बताया था। उनका ये, उनका ये मानना था कि नेचर जो होता है उसमें पहले से ही जो होते हैं हीलिंग सब्सटेंसेस प्रेजेंट होते हैं और वो कुछ साइन के साथ प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अ, जो हीलिंग सब्सटेंस होते हैं ना वो कुछ साइंस प्रोड्यूस करते हैं कि हम उन्हें किन डिसीज़ के अगेंस्ट यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि कोई फ्लावर है, उसके रेड मतलब कोई रेड कलर का फ्लावर है, ठीक है, रेड पेटल्स हैं, हम उसको ब्लड डिजीज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं।
पूरी क्या अकेले जा रहे हो? कई बार हम साथ ले जाते हैं।
तो इस तरीके के कुछ सिंबल्स नेचर हमें देता है और उसमें ऑलरेडी आपके पास उसमें ऑलरेडी हीलिंग सब्सटेंसेस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Before Hahnemann development of materia medica was based on theoretical concept where DOCTRINE OF SIGNATURE was a great source of materia medica. मतलब हानीमैन सर के आने से पहले जो मैटीरिया मेडिका का जो कंसेप्ट था वो टोटली थियोरेटिकल था, ठीक है। और DOCTRINE OF SIGNATURE के आने के बाद जो, अ, बहुत अच्छा प्रूफ मिला मैटीरिया मेडिका को, ये प्रैक्टिकल कंसेप्ट बना, ठीक है।
चल मैं देखता हूँ बिलारी के यहाँ से
Doctrine propose that the part of human body is having a therapeutic relationship and the sum and the same plant part can be used for disease in a particular of a particular organ.
अस्सी लौटना है यार, काले कर रहे हैं संपर्क Murshidabad से।
मतलब ये माना जाता है कि नेचर में जैसे कोई प्लांट्स वगैरह होते हैं, ठीक है, वो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, उनके साथ हमारी ह्यूमन बॉडी का एक एक पर्टिकुलर रिलेशन होता है, ठीक है, एक थेराप्यूटिक रिलेशन होता है।
चलो एक आधा दे देता हूँ ठीक है। इसकी यार ये लापरवाही क्या मैं कुछ बोल सकता था?
मतलब वो जो प्लांट्स वगैरह होते हैं ना, उनकी कैरेक्टरिस्टिक के अकॉर्डिंग हम उनको यूज़ कर सकते हैं अपनी बॉडी पार्ट के क्योर के लिए, अपने बॉडी के क्योर के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
नहीं
जैसे कि जैसे कि हमारे पास एपिस मेल एक दवाई होती है, है ना, जिसके बारे में हम अभी पढ़ते हैं, ठीक है।
एक आ गया।
एपिस मेल में क्या होता है, एपिस मेल हम एक मेडिसिन पढ़ रहे हैं और हम देखेंगे कि हम एपिस मेल कैसे क्रिएचर को दे सकते हैं। अब ये जो एपिस मेल होती है ना, ये हमें एपिस से मिलती है, ठीक है, it is like honey bee, ठीक है। तो ये हमें एपिस मेल जो होती है हनी बी से मिलती है, तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। It is said to be highly jealous creature, मतलब जो हनी बी होती है वो बहुत ज़्यादा जेलस क्रिएचर होती है, बहुत ज़्यादा जेलस फील जेलस होती है। तो हम इसे ऐसे ही पेशेंट को देते हैं जो जिसका नेचर बहुत ज़्यादा जेलस होता है, ठीक है, जिसका नेचर बहुत ज़्यादा ईर्ष्यालु होता है, ठीक है। And study of this creature certainly leaves an impression about the nature of creature and the nature of person we are dealing with, है ना। तो ये जो मेडिसिन होती है ये हम उसी पर्सन को देते हैं जिसका नेचर बहुत ज़्यादा जेलस होगा। The hives maintain or regulate their body temperature by fetching drops of water and fanning, which gives a clue regarding the thermal reaction. तो क्या होता है कि ये जो हनी, ये जो क्रिएचर होता है ना एपिस मेल, ये अपने मुंह पर बार बार अपने वाटर की ड्रॉप्स की छींटे मारता रहता है और अपनी हवा करता रहता है, ठीक है। तो मतलब इसे गर्मी बर्दाश्त नहीं होती, ये अपनी बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको रेगुलेट करता रहता है, ठीक है। ऐसे ही जो एपिस मेल होती है ना, ऐसे ही जो इसका पर्सन होता है ना एपिस मेल का, इसको भी हीट पसंद नहीं होती, ये भी हमेशा क्या प्रेफर करता है, ये भी हमेशा कोल्ड ही प्रेफर करता है। तो chemically the bee contains the formic acid, इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, हनी बी के अंदर फॉर्मिक एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो कि इन्फ्लेमेटरी रिएक्शंस प्रोड्यूस करता है। मतलब जब हमें हनी बी काटती है तो हमें सूजन आती है, जलन होती है, है ना। तो और, और क्या होता है कि कभी-कभी उसके जो जैसे कभी-कभी कोई एक मधुमक्खी काट लेती है, ठीक है, कभी-कभी पूरा झुंड हमला कर देता है। तो ये कई बार माइल्ड इन्फ्लेमेटरी से और कई बहुत ज़्यादा लाइफ थ्रेटनिंग रिस्पॉन्स भी प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है। तो जो एपिस मेल का जो पेशेंट होता है वो भी एक्यूट इन्फ्लेमेटरी डिजीजेस से प्रोड्यूस कर रहा होता है, जिसमें क्या हो रही होती है उस पेशेंट को बर्निंग मतलब जलन हो रही होती है, स्टिंगिंग पेन हो रहा होता है, ईडामेटस स्वेलिंग हो रही होती है, ठीक है।
फिर नेक्स्ट हमारे पास आता है बेलेडोना। बेलेडोना में क्या होता है, जो बेलेडोना का प्लांट होता है वो soil rich in calcium carbonate में ग्रो करता है, मतलब ऐसी सॉइल में ग्रो करता है जहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट का कंटेंट काफ़ी हाई होता है। तो इसलिए क्या होता है कि from this we get the relation that Calcarea carb complements the action of belladonna very well, है ना। तो ये जो बेलेडोना होती है ना, ये कैल्केरिया कार्ब, कैल्केरिया कार्ब भी हमें कैल्शियम कार्बोनेट से गेन होती है। तो इस बात से हम देखते हैं कि जो बेलेडोना और कैल्केरिया कार्ब दोनों ही एक प्रकार का काम करती हैं, ठीक है, दोनों ही मतलब आ, एक साथ अच्छा काम, मतलब दोनों ही अच्छा काम करती हैं, ठीक है। मतलब जो काम बेलेडोना अगर नहीं कर पाई तो आप कैल्केरिया कार्ब प्रेफर कर सकते हो, ठीक है। ब्लैटा ओरिएंटलिस की बात करते हैं तो ब्लैटा ब्लैटा हम कॉकरोच को बोलते हैं। कॉकरोच क्रैक्स, क्रेविसेस और डैम प्लेसेस में रहते हैं, ठीक है, छुपी हुई अंधेरी जगहों में, ठीक है। तो इसको हम कॉप्ड डिजीज़ के लिए यूज़ करते हैं, जो जो होती है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। क्या होती है? Chronic obstructive pulmonary disease. इसमें क्या होता है, characterized by dyspnoea and rattling chest in people who lives in damp basement and cellars. मतलब जो लोग अंधेरी जगहों में रहते हैं ना, जहाँ पर सनलाइट बहुत ही ज़्यादा, बहुत कम पेनिट्रेट कर पाती है, बहुत कम आ पाती है, है ना, तो उन लोगों को क्या होता है कि सांस लेने में दिक्कत, ठीक है, मतलब रात में बहुत तेज़ खांसी आना, ठीक है, इस तरीके की दिक्कतें हो जाती हैं। तो उस केस में हम ब्लैटा ओरिएंटेलिस दे सकते हैं। एक डिजीज़ होती है क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, ठीक है। फिर आती है ब्राइनिया अल्बा। ब्राइनिया अल्बा जो होती है वो रूट से प्रेपेयर करी जाती है। इसकी जो रूट होती है ये फ्लैशी होती है, येलोइश वाइट होती है, रफ होती है, एसिडिक होती है एंड बिटर कड़वी होती है बहुत ज़्यादा टेस्ट में, और इसके ऑर्डर से ना इंसान का जी घबराने लगता है। तो जो ब्रायोनिया का पेशेंट होता है ना वो भी फ्लैशी होगा, ठीक है, मोटू होगा, और येलोइश वाइट कोटेड टंग होती है उसकी, येलोइश वाइट कोटेड टंग होगी, ठीक है, ऊपर से उसकी जो जीभ होगी वो सफ़ेद सफ़ेद होगी, और रफ इरिटेटिंग टेम्परामेंट होता है, ठीक है, और इसका जो बिटर टेस्ट होता है माउथ में, ठीक है, इसका जो टेस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा, मतलब उस जो पेशेंट होता है ना उसका भी मुंह में कड़वाहट होगी, ठीक है। कैल्केरिया कार्ब, कैल्केरिया कार्ब में क्या होता है कि यह आपको आ, उससे मिलती है जो एक मोलस्क टाइप के होते हैं, ठीक है, जिनके पास बाहर का जो शेल होता है वो उनका बहुत ज़्यादा, तो इनका जो शेल होता है ना वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है बाहर से और अंदर इनकी सॉफ्ट बॉडी होती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि जो पे, तो हम इससे ऐसे पेशेंट को देते हैं जो कि जो कि अंदर से तो सॉफ्ट होता है और उसे प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, ठीक है।
अब कार्बो वेजिटेबल्स जो होती है वो हमें वुड वो हमें वुड चारकोल से मिलती है, ठीक है। तो वुड का जो चारकोल होता है वो बिल्कुल ब्लैक कलर का होता है। सिमिलर इसका पेशेंट होता है, इसका जो पेशेंट होता है वो ब्लूइश ब्लैक कलर का हो जाता है साइनोसिस की वजह से, ठीक है। The burning of wood is devoid of oxygen while preparing wood charcoal the patient never get sufficient oxygen and hence cyanosed. मतलब क्या होता है कि देखो वुड चारकोल तो होता है ब्लैक कलर का, ऐसे ही इसका जो पेशेंट होता है वो भी कैसा होता है, ब्लैक, ब्लूइश ब्लैक अपीयरेंस होती है उसकी, ठीक है।
फाइटर थ्री डी आज का की कहाँ से?
अब हम जो वुड चारकोल बनाते हैं ना वो ऑक्सीजन, उसमें ऑक्सीजन की सप्लाई बहुत कम देते हैं, ठीक है, उसमें बहुत ही कम ऑक्सीजन मिलती है, ठीक है। ऑक्सीजन की डिफिशियंसी में वुड चारकोल बनता है, तो जो पेशेंट होता है उसे कभी भी सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं मिलती, तो उसे हमेशा साइनोज्ड फील होता है, ठीक है।
लुधियाना हो गई है
उसे घुटन भी महसूस होगी। We know ignite wood charcoal fanning is required the Carbo vegetabilis patients want framing वेरिनियन, ठीक है।
हमारी दस ग्यारह।
तो हमें वुड चारकोल बनाने के लिए हवा करते रहना ज़रूरी होता है। ऐसी जो कार्बो वेजिटेबिलिस का पर्सन है उसे बार बार हवा करने की ज़रूरत होगी, उसे वो बार बार हवा करेगा। While charcoal burns, the fumes goes upward, which are very similar to the way where gas is accumulated in upper abdomen is released by belching, ठीक है। अब क्या होता है कि इस पेशेंट जैसे वुड चारकोल बनता है ना तो उसकी जो फ्यूम्स होते हैं वो ऊपर की तरफ जाते हैं। ऐसी ये जो पेशेंट होगा ना इसके पेट में गैस बनेगी और गैस इसके अपर एब्डोमेन में जो होगी ट्रांस मतलब ऊपर अपर एब्डोमेन में इसकी जाती जाएगी, ठीक है। और उसे कब इसे आराम आएगा, इसे डकार लेने से आराम आएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो पर्सन होता है ना उसके अपर एब्डोमेन में गैस का एक्यूमुलेशन होता है और उसे डकार से आराम मिलता है।
अपने बनेंगे।
After burning charcoal looks cold externally, ठीक है। जब बर्न हो जाता है तो जो चारकोल होता है वो बाहर से क्या लगता है, बाहर से ठंडा लगेगा, बट अंदर से क्या होगा, गर्म होता है, ठीक है। ऐसी ही जो कार्बोवेज का जो पेशेंट होता है वो भी बाहर से तो ठंडा होगा पर अंदर से कैसा होता है, वो गर्म मिजाज का होता है, गर्म होता है, ठीक है। कैलिडोनियम मेजस जो होती है ये येलो कलर की होती है, ठीक है, येलो कलर का होता है और ये हमारे बाइल से रिजेंबल करेगा।
किसी और का देख लेंगे
हमारी बॉडी में जो बाइल होता है ना, बाइल जूस, वो येलो कलर का होता है और ये इसलिए जॉन्डिस जो पीलिया होता है ना और जो लिवर की डिजीज़ होती हैं उसमें बहुत ज़्यादा काम आता है, ठीक है।
यहाँ पे लग रहा है वही कर
फिर हमारे पास नेक्स्ट मेडिसिन आती है कोलेरियम रूबरम। तो रेड कोरल जो होते हैं वो हमारी बॉडी में जैसे रेड इरप्शन हो जाता है ना, लाल लाल दाद हो जाते हैं, ठीक है। और रेड कैंकर्स रेड कोरल्स या रेड कैंकर से हमें ये मिलती है और ये जो हमारी बॉडी पे रेड इरप्शन हो जाते हैं उन उनको क्योर करने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं। Digitalis purpurea, it is useful for diseases of blood vessel. जो हमारी वेन्स, आर्टरीज वगैरह की जो ब्लड वेसल होती हैं ना, उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है, क्योंकि जो इसके फ्लावर्स होते हैं ना, ये ब्लड कलर्ड के ड्रॉ, मतलब इसके जो फ्लावर्स होते हैं उन पर ब्लड का जो कलर होता है उसके डॉट्स होते हैं, ठीक है। तो रेड कलर तो आपको बताइए हार्ट, ब्लड, इन सबको रिजेंबल करता है, ठीक है। Euphorbia officinalis, Euphorbia having a milky juice must be good for increasing the flow of milk. तो यूफोरबिया जो होता है, यूफोरबिया में क्या होता है, जब हम इसको काटते हैं तो इसमें से मिल्की जूस निकलता है, ठीक है। तो ये जो मिल्की जूस निकलता है, ये जिन मदर्स का मिल्क let down नहीं कर रहा होता उनको दिया जाता है ये to increase the flow of blood of milk. Euphrasia officinalis जो होती है, it is a famous, it was a famous, it was famous as remedy for eyes because it has black spots in corolla which looks like people, ठीक है। तो ये जो यूफ्रेजिया होती है ये बहुत ज़्यादा फेमस रेमेडी है जो आंखों के लिए लिए दी जाती है, क्योंकि इसका जो कोरोला होता है ना, मतलब इसका जो पेटल्स वगैरह होते हैं, पेटल्स जो होते हैं, ग्रुप ऑफ पेटल्स, उसमें इसके काले काले डॉट्स पड़े होते हैं जो बिल्कुल पीपल की तरह लगते हैं, तो हम इसे आँख के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर जेलसेमियम सेम्परविरेंस, ठीक है, ये जो होता है ये फ्लावर का कलर क्या होता है, येलो होता है, ठीक है। तो ये येलो स्किन डिजीज़ के लिए हेल्पफुल होता है, जैसे कि जॉन्डिस, जॉन्डिस पीलिया में स्किन पीली पड़ जाती है ना, तो उन केसेस में ये हेल्पफुल होता है, ठीक है। Hamamelis virginica, the plant having red juice और therefore to be used in bleeding which is dark and clotted. तो ये जो है ना प्लांट, ठीक है, इसका रेड जूस होता है, तो हम इसे ब्लीडिंग में यूज़ करते हैं, ठीक है। और ऐसी ब्लीडिंग में यूज़ करते हैं जो जिसमें डार्क कलर का ब्लड आता है और बिल्कुल क्लॉटेड, क्लॉटेड ब्लड आता है, ठीक है। हाइपरिकम, इसके पास रेड, इसका जो जूस होता है ना वो रेड कलर का होता है, तो हम इसे हम हैमरेजेस में यूज़ करते हैं, ठीक है। और हम इसको हाइपरिकम को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं इंजरी के केसेस में, जब ब्लड लॉस वगैरह हो रहा होता है तो उस केसेस में भी हम इसको यूज़ करते हैं। तो बेसिकली तो हम इसे हैमरेजेस में ही यूज़ करते हैं। फिर लैकेसिस एक मेडिसिन है, इसका स्नेक कैसा होता है, ये हमें एक स्नेक से मिलती है। तो इसका जो स्नेक होता है वो रेस्टलेस होता है, ठीक है, बेचैन रहेगा, सस्पिशियस होगा, डाउटफुल, ठीक है, सस्पिशियस मीन्स डाउटफुल, और रिवेंजफुल होता है। लैकेसिस का जो पेशेंट होता है ना वो बहुत जल्दी इरिटेट हो जाता है, इरिटेबल होता है, बेचैन होता है, सस्पिशियस होता है, रिवेंजफुल होता है, बिल्कुल इसके स्नेक की तरह इसका पेशेंट का बिहेवियर होगा। तो स्नेक क्या करता है, अपनी जीभ बार बार निकालता रहता है, शांति से नहीं बैठेगा कभी भी, ठीक है। ऐसे ही जो लैकेसिस का पेशेंट होता है ना, इसका मुंह हमेशा खुला रहेगा, ठीक है, इसका मुंह हमेशा खुला रहता है। टंग ट्रैम्बल्स when प्रोट्रूड्स, जीभ बाहर निकलेगी। The snake remains curled and silent in winter. तो ये स्नेक क्या करता है कि ये जो स्नेक होता है ना, ये कर्ल हो जाता है, ठीक है, विंटर्स के टाइम पे, ठीक है, और साइलेंट होके बैठ जाता है एक जगह, ठीक है, और समर में ये चलने फिरने लगता है, ठीक है। तो सिमिलरली जो लैकेसिस के जो पेशेंट की बीमारियां होती हैं ना, वो विंटर्स में तो डिसअपियर हो जाती हैं, ठीक है, और स्प्रिंग में रीअपियर हो जाती हैं, ठीक है। The snake can not tolerate any body near it. तो स्नेक को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं उसके आसपास कोई आए। ऐसे ही इसका जो पेशेंट होता है ये हाइपर सेंसिटिव होता है, ठीक है, इसे भी बर्दाश्त नहीं कि इसके आसपास कोई भी आए। The stool of the snake is black and offensive and we also see dark and offensive discharges in patient. तो स्टूल जो होता है ना पेशेंट का, वो डार्क कलर का होता है, बदबूदार होता है। ऐस जो है ना, ऐसी जो इसका पेशेंट होता है उसके जो डिस्चार्जेस होते हैं ना, वो वो कैसे होते हैं, वो डार्क होते हैं और बदबूदार होते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट बात करते हैं अपन लाइकोपोडियम क्लेवेटम की। लाइकोपोडियम क्लेवेटम स्पोर्ट्स से मिलती है। इसके जो स्पोर्ट्स होते हैं ना, बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं, बट एक बार इसके स्पोर्ट्स फूट जाए ना तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। सिमिलरली जो पेशेंट होता है वो इनिशियली बहुत ज़्यादा, पहले तो शुरुआत में बहुत ज़्यादा नॉन कोऑपरेटिव बिहेव करेगा फिजिशियन के साथ, बट जैसे ही वो स्टार्ट करता है ना बिलीव करना पेशेंट फिजिशियन पे, वैसे ही वो बहुत ज़्यादा कोऑपरेटिव बन जाता है। मतलब पहले तो वो आपको खुल के अपनी सारी बातें नहीं कहेगा, बट उसके बाद वो आपको जैसे ही अगर आपके साथ एक बार कंफर्टेबल हो गया तो वो सारी बातें आपको खुल के बता देगा, और वो आपको पूरी लेक्चर्स, मतलब वो जितनी भी बातें हैं सब बता देगा आपको, ठीक है। स्टार्टिंग में वो थोड़ा सा हेजिटेशन फील करेगा, बट बाद में वो सारी बात खुल के बता ही देगा। पल्मोवल्पिस जो होती है ये वोल्फ के फ्रेश लंग से प्रिपेयर करी जाती है और उसको ब्रोंकियल अस्थमा के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि ये जो एनिमल है इसकी बहुत ज़्यादा वाइगरस रेस्पिरेशन होती है, ठीक है। पल्सिटेरिया निगरिकन्स, इसका जो प्लांट होता है ना ये डेजर्ट में मिलता है और इसको बहुत कम पानी की ज़रूरत होती है। तो इसका जो पेशेंट होगा ना उसका मुंह हमेशा सूखा रहेगा, ठीक है, और उसे प्यास कम लगेगी, ठीक है, मुंह सूखा रहेगा और फिर भी प्यास कम लगेगी, मुंह सूखा फिर भी प्यास नहीं लग रही भाई। The flowers are always present in group, flowers इसके झुंड में होते हैं, ठीक है, नीचे की तरफ लटक रहे होते हैं, ठीक है, जैसी विंड विंड आएगी तो एक डायरेक्शन में हो जाएंगे, ठीक है।
तो जो पल्सेटिला का पेशेंट होता है ना, उसे भी बहुत ज़्यादा फ्लावर्स की तरह सिंपैथी पसंद होती है, ठीक है, बहुत शाई सा होता है, ठीक है, एंड चेंजेबल और बदलता रहता है, जैसे कि किधर से भी विंड चली, जिधर से भी विंड चलेगी उसी डायरेक्शन में उसके फ्लावर्स हो जाएंगे, ठीक है। ऐसी पल्सेटिला का पेशेंट होता है कि ये चेंज हो जाएगा, ठीक है, मेंटली भी चेंज होता रहता है, फिजिकली भी चेंज होता रहता है। The stem of the plant is delicate and is covered by small hairs to protect it from wind. तो ये प्लांट की जो स्टेम होती है वो इतनी ज़्यादा डेलिकेट होती है कि उस पर स्मॉल स्मॉल हेयर्स होते हैं जो उसे प्रोटेक्ट करते हैं विंड से। ऐसी जो पल्सेटिला का पेशेंट होता है बहुत ज़्यादा डेलिकेट होता है और इसे भी, इसे ठंडी हवा चलती है ना तो इसे कवर होने की ज़रूरत होती है, ठीक है। फिर Sanguinaria canadensis, when the root of the plant are cut a red colour juice come out, ठीक है। जब रूट आती है ना, जब रूट काटते हैं हम प्लांट की तो रेड कलर का जूस जो होता है वो बाहर निकलता है प्लांट से, जो कि बिल्कुल ब्लड की तरह निकलता है। सिमिलरली ये जो मेडिसिन होती है ना, ये डिसऑर्डर्स में यूज़ होती है relating to blood, blood related disorders में हम इसको यूज़ करते हैं। फिर टेरेंटुला हिस्पेनिका जो होती है ये हमको स्पाइडर से मिलती है, मकड़ी से मिलती है। तो जब जैसे कि ऐसा माना जाता है ना कि जैसे स्पाइडर जिसे ड्रम बजाते हैं तो स्पाइडर बाहर निकल के आ जाते हैं, अंडरग्राउंड होते हैं, बाहर निकल के आ जाते हैं। ऐसा हमने काफ़ी मूवीज़ में भी देखा है, फेरी टेल्स वगैरह में। तो इससे क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि हम टेरेंटुला ऐसे पेशेंट को देते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ओवर सेंसिटिव होता है म्यूज़िक के लिए, मतलब ज़रा सी भी नॉइज़ से उसे इरिटेशन होने लगेगी, ठीक है। फिर नेक्स्ट आती है थूजा ऑक्सीडेंटलिस। ये जो प्लांट होता है ना, उसके पेडंकुलेटेड वार्ट लाइक ग्रोथ्स होती है। इसका जो ब्रांच का जंक्शन होता है ना और स्टेम का जंक्शन वहाँ पर, ठीक है, वार्ट लाइक ग्रोथ होती है। तो ये जो मेडिसिन है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है पेडंकुलेटेड वार्ट के लिए, मतलब लटके हुए मस्सों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। सो, आज के लिए इतना था। Thank you, like, subscribe and share my channel.